प्रश्न चौदह, यदि x बराबर माइनस पाँच बटा दो, y बराबर दो बटा माइनस तीन, z बराबर चार बटा तीन तो निम्नलिखित संबंधों की जांच कीजिए। तो x बराबर कितना दिया हुआ है, x बराबर है माइनस पाँच बटा दो, y बराबर है दो बटा माइनस तीन और z बराबर है चार बटा तीन। तो तीनों का मान दिया हुआ है, जांच क्या करना है, तो पहला में है x गुना y गुना z बराबर x गुना y गुना z। तो ये जांच करना है। देखिए x गुना y गुना z, तो यहाँ पे y गुना z कोष्टक के अंदर है, इसका मतलब y गुना z को पहले गुना करना है, फिर जो आएगा उसको x के साथ गुना करना है। और यहाँ पे x गुना y पहले गुना करना है, फिर जो आएगा उसको z के साथ गुना करना है। ठीक है, तो यही जांच करना है। तो बराबर के इधर होता है दायां पक्ष और बराबर के इधर होता है बायां पक्ष। तो पहले यहाँ पे बायां पक्ष ले लेते हैं। तो बायां पक्ष इक्वल टू है, बायां पक्ष कौन है, तो x गुना y गुना z। तो यहाँ पे y गुना z को पहले गुना करना है। ठीक है, तो x का मान कितना है, ये बायां पक्ष हो गया, बराबर के बायां तरफ है, तो इसको पहले इसको ले लिए हैं, फिर दायां पक्ष लेंगे, फिर देखेंगे दोनों का मान बराबर आता है कि नहीं। तो बायां पक्ष पहले लिए हैं, तो x बराबर है माइनस पाँच बटा दो, तो माइनस पाँच बटा दो लिख लेंगे, गुना y बराबर कितना है दो बटा माइनस तीन, दो बटा माइनस तीन गुना z बराबर कितना है चार बटा तीन। तो y गुना z को पहले गुना करना है, y गुना जेड को पहले गुना करना है क्योंकि कोष्टक के अंदर है। तो माइनस पाँच बटा दो गुना, अब इसको पहले गुना कर लेते हैं, तो चार दूना आठ बटा तीन तिहाई नौ, यानी माइनस नौ। ठीक है, चार दूना आठ, तीन तिहाई नौ, तीन माइनस में है तो माइनस नौ लिख लिए। अब गुना में तिरछा कट जाएगा, देखिए ये दोनों गुना होके यहाँ पे लिख लिए हैं क्योंकि कोष्टक के अंदर था तो पहले ये दोनों को गुना कर लिए। अब इसको इससे के साथ गुना करेंगे तो गुना में तिरछा कट जाता है तो दो चौके आठ, तो इसका उत्तर आ गया पाँच चौके बीस बटा नौ। देखिए पाँच चौके बीस तो पाँच गुना चार हो गया बीस और बटा नौ, पाँच माइनस में है, नौ भी माइनस में है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। ठीक है, तो इसका आ गया बीस बटा नौ, यानी बायां पक्ष आ गया बीस बटा नौ। अब दायां पक्ष हल करेंगे तो लिखेंगे यहाँ पे दायां पक्ष, दायां पक्ष कितना है, तो दायां पक्ष है एक्स गुना वाई, यहाँ पे एक्स गुना वाई, एक्स गुना वाई क्या है, कोष्टक के अंदर है, यानी ये दोनों को पहले गुना करना है, फिर जो आएगा उसको जेड के साथ गुना करना है। तो अब दायां पक्ष लेकर के देखते हैं, तो दायां पक्ष है एक्स गुना वाई गुना जेड, यानी एक्स गुना वाई को यहाँ पे पहले गुना करना है क्योंकि ये कोष्टक के अंदर है। तो एक्स कितना है, तो एक्स है, एक्स का मान है माइनस पाँच बटा दो गुना वाई का मान है दो बटा माइनस तीन, जेड का मान है चार बटा तीन, तीनों को लिख दिए। अब एक्स गुना वाई कोष्टक के अंदर है, ठीक है, तो इसको पहले गुना करना है एक्स गुना वाई को, तो दो से दो कट गया, गुना में तिरछा काट सकते हैं। अब यहाँ पे बच गया माइनस पाँच, यहाँ पे बच गया माइनस तीन, तो माइनस यहाँ भी है, माइनस यहाँ भी है, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, आ गया सिर्फ पाँच बटा तीन। तो एक्स और वाई को गुना करने पे आ गया पाँच बटा तीन और यहाँ पे है चार बटा तीन, तो अब इसको चार बटा तीन के साथ गुना करेंगे तो पाँच चौक बीस बटा नौ। तो देखिए दायां पक्ष भी बीस बटा नौ आ गया और बायां पक्ष भी बीस बटा नौ आया था। तो बायां पक्ष हल करने पे कितना आया था, देखिए बीस बटा नौ आया है और दायां पक्ष भी बीस बटा नौ आ गया। तो यही जांच करना था, ठीक है। तो लिखेंगे अतः बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष, यानी बायां पक्ष और दायां पक्ष क्या है, बराबर है। यही जांच करना था क्योंकि दोनों का उत्तर बराबर आया है। दूसरा, दूसरा में है तो पहले मान लिख लेते हैं। तो x का मान है माइनस पाँच बटा दो, y का मान है दो बटा माइनस तीन और z का मान है चार बटा तीन। ये मान दिया हुआ है। और दूसरा प्रश्न क्या है, x plus y plus z बराबर x plus y plus z, ठीक है। यहाँ पे x plus y को पहले जोड़ना है, ये दोनों को x और y को पहले जोड़ना है क्योंकि कोष्टक के अंदर है, फिर जो आएगा उसको z के साथ जोड़ना है। और यहाँ पे y और z को पहले जोड़ना है, फिर जो आएगा उसको x के साथ जोड़ना है, ठीक है। तो बराबर के दायां तरफ होता है दायां पक्ष, बराबर के बायां तरफ होता है बायां पक्ष। तो पहले बायां पक्ष लेंगे, तो बायां पक्ष बराबर है x plus y plus z, यानी x plus y को पहले जोड़ना है यहाँ पे। तो x का मान कितना है, माइनस पाँच बटा दो प्लस y का मान है दो बटा माइनस तीन प्लस z का मान कितना है, चार बटा तीन। तो इन दोनों को पहले जोड़ना है, तो माइनस पाँच बटा दो प्लस, अब देखिए हर के साथ जो माइनस है वो अंश के साथ चला जाएगा तो हो जाएगा माइनस दो बटा तीन, क्योंकि हर के साथ माइनस रहे चाहे अंश के साथ रहे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन अंश के साथ कर लेना है ताकि जोड़ने में आसानी हो।
प्लस चार बटा तीन। तो यहाँ पे हर के साथ माइनस को अंश के साथ कर दिए हैं। अब दो और तीन का लघुत्तम लेंगे क्योंकि भिन्न का जोड़ है, तो दो और तीन का लघुत्तम छः हो जाएगा। तो दो तिया छः तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच माइनस में है तो माइनस पंद्रह हो जाएगा। तीन दूना छः तो दो दूना चार, प्लस माइनस माइनस प्लस चार बटा तीन। अब माइनस पंद्रह और माइनस चार हो जाएगा माइनस उन्नीस, पंद्रह चार उन्नीस, तो माइनस उन्नीस बटा छः प्लस चार बटा तीन। तो इन दोनों को जोड़ करके आ गया माइनस उन्नीस बटा छः। अब माइनस उन्नीस बटा छः को चार बटा तीन के साथ जोड़ेंगे तो छः और तीन का लघुत्तम हो जाएगा छः। तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस उन्नीस प्लस, अब देखिए तीन दूना छः तो चार दूना आठ, तो माइनस उन्नीस प्लस आठ हो जाएगा। तो उन्नीस में से आठ घटाएंगे तो नौ में से आठ गया एक, ये हो गया एक यानी ग्यारह। तो ग्यारह माइनस में होगा क्योंकि बड़ा संख्या माइनस में है, यानी माइनस ग्यारह बटा छः आ गया बायां पक्ष, बायां पक्ष आ गया माइनस ग्यारह बटा छः। अब दायां पक्ष लाएंगे तो लिखेंगे दायां पक्ष, तो दायां पक्ष कितना था, x plus y plus z. तो यहाँ पे y और z को पहले जोड़ना है, ठीक है। तो x का मान है माइनस पाँच बटा दो, y का मान है दो बटा माइनस तीन और z का मान है चार बटा तीन। तो यहाँ पे y और z को पहले जोड़ना है, फिर जो आएगा उसको माइनस पाँच बटा दो के साथ जोड़ना है। तो माइनस पाँच बटा दो प्लस यहाँ पे हो जाएगा माइनस दो बटा तीन प्लस चार बटा तीन। तो हर के साथ माइनस है तो अंश के साथ हो जाएगा, ठीक है। तो दो बटा माइनस तीन हो जाएगा माइनस दो बटा तीन। अब तीन और तीन का लघुत्तम हो जाएगा तीन, ठीक है, तीन और तीन का लघुत्तम हो जाएगा तीन। तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस दो प्लस चार, इस तरह से लिख लेंगे तो हो जाएगा माइनस पाँच बटा दो प्लस चार में से दो घटाएंगे दो आ गया, यानी दो बटा तीन। तो y और z को जोड़ने पे आ गया दो बटा तीन।
अब यहाँ पे दो और तीन का लघुत्तम लेंगे तो दो और तीन का लघुत्तम छः होता है, ठीक है, दो और तीन का लघुत्तम छः, तो दो तिया छः, तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच माइनस में है तो माइनस पंद्रह, तीन दूना छः तो दो दूना चार, तो माइनस पंद्रह प्लस चार, तो माइनस पंद्रह प्लस चार कितना हो जाएगा, पंद्रह में से चार गया ग्यारह, ठीक है, पंद्रह में से चार घटा देंगे ग्यारह होगा, क्योंकि एक माइनस में है एक प्लस में है, तो बड़ा संख्या माइनस में है तो इसलिए माइनस यहाँ पे देंगे, तो माइनस ग्यारह बटा छः, तो इसका उत्तर आ गया माइनस ग्यारह बटा छः। तो बायां पक्ष भी माइनस ग्यारह बटा छः आया था, यानी बायां पक्ष और दायां पक्ष क्या हो गया बराबर, तो लिखेंगे अतः बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष, तो बायां पक्ष बराबर क्या हो जाएगा दायां पक्ष, यानी बायां पक्ष और दायां पक्ष क्या है बराबर है।